अध्याय 19, राहुल की स्वतंत्रता। वैशाली के पुराने शहर में Gautam Buddha के उपदेश फलित हो गए थे, जैसे कि एक नाजुक हवा जो ज्ञान की महक को भूमि के सभी कोनों तक पहुंचाती है। दयालु मुनि अक्सर शहर का दौरा किया करते थे, उन उत्सुक खोजकर्ताओं को मार्गदर्शन और दिशा प्रदान करने के लिए जो उन्हें सुनने के लिए इकट्ठा होते थे। उनके श्रद्धालुओं में एक युवा पुरोहित भी था जिसका नाम राहुल था। Gautam Buddha और राजकुमारी यशोधरा के पुत्र राहुल ने युवा आयु में भौतिक दुनिया का त्याग कर दिया था। अपने प्रबुद्ध पिता के मार्गदर्शन में आध्यात्मिक मुक्ति की तलाश में एक शांत सुबह सूर्य ने आसमान को सोने की रंगीन छायाएं देने लगी। Gautam Buddha वैशाली की सीमाओं पर एक बोधि वृक्ष के नीचे बैठे थे। राहुल उनकी ओर एक पूरी भक्ति भरी दिल से आए, उनके उपदेशों को स्वीकार करने के लिए उत्सुक थे। एक मधुर मुस्कान के साथ Gautam Buddha ने अपने पुत्र का स्वागत किया, महसूस करते हुए कि उसकी खोज में सत्य की तलाश में वह सच्चाई से आगाह है। उन्होंने मौजूदगी का वर्णन किया और प्रकाश के मार्ग की महत्वपूर्ण दिशाएं साझा की। जैसे ही बातचीत बढ़ी, राहुल के दिल ने उसके पिता के ज्ञान के गहराइयों के लिए खुल जाया। वह उत्सुकता से सुन रहा था, जैसे कि स्पंज पानी को विशेषण समझकर उसे अवशोषित कर रहा हो। हर उपदेश ने उस पर प्रभाव डाला, उसकी युवा आत्मा में प्रेरणा की आग जल गई। Gautam Buddha ने राहुल को एक उदाहरण दिया जिसमें संलग्नता और मुक्ति की स्वाभाविकता की महत्वपूर्ण मिसाल थी। उन्होंने एक ऐसे व्यक्ति के बारे में बताया जो अपने कंधों पर एक भारी झोला लेकर चल रहा था, जिसका वजन उसके ऊपर के दबाव के कारण वह असहाय महसूस कर रहा था। व्यक्ति ने अपने दुख से मुक्ति पाने के लिए खोजा, उम्मीद करते हुए कि वह अपने आसपास की दुनिया में सुख ढूंढ सकेगा। उसने अन्य प्राणियों की ओर बढ़ने का प्रयास किया, भारी बोझ को साथ लेने में मदद की उम्मीद से, लेकिन बिना किसी परिणाम के। हर बार जब उसे अस्वीकार का सामना करना पड़ा, उसका दुख और बढ़ गया। आखिरकार व्यक्ति एक प्रबुद्ध मुनि के घर की ओर पहुंचा। उसकी आंखों में विश्वास था। मुनि ने व्यक्ति की ओर देखते हुए कहा, अपने कंधों से झोला छोड़ दो और तुम दुख से मुक्ति पा लोगे। व्यक्ति मुनि के शब्दों से उलझ गया, लेकिन यह भार कैसे छोड़ सकता हूँ जब यही मेरी जानकारी का सब कुछ है? उसने पूछा। मुनि मुस्कुराए, तुम जिस भार को ले रहे हो वह संलग्नताओं और इच्छाओं का भार है। उन्हें छोड़ दो और तुम असली मुक्ति का अनुभव करोगे। इन शब्दों के साथ व्यक्ति ने मुनि के उपदेश की पीठ से झोला उतार दिया, महसूस करते हुए कि उसके मन में भारी आत्मिकता उठ चुकी है। संलग्नताओं की बंधनें तोड़ दी गई थी और उसने दुख से मुक्ति पाई। जैसे ही Gautam Buddha कथा का संक्षिप्त करते हुए कहे, राहुल की आंखें समझने की रोशनी से चमक उठी। उसे मालूम हो गया कि असली मुक्ति संलग्नताओं और इच्छाओं को छोड़कर पाई जा सकती है, जुस्तजू जैसा कि उस उदाहरण में किया गया था। हृदय में कृतज्ञता के साथ राहुल ने अपने पिता के सामने झुककर उन्हें समर्पण दिया। मानवता की महत्वपूर्ण बुद्धि की उपहार की पहचान करते हुए Gautam Buddha मुस्कुराए, जानते हुए कि उनके पुत्र ने आध्यात्मिक मुक्ति की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम उठाया था। उस दिन के बाद राहुल ने खुद को उद्घाटन के मार्ग पर समर्पित कर दिया। उसने अपने पिता के उपदेशों को निष्ठा से अपनाया, संलग्नताओं के बोझ और इच्छाओं की बंधनों से मुक्ति पाई। आगे के अध्यायों में Gautam Buddha के जीवन की कथाएं और उनकी ज्ञान की अत्यधिक शक्ति का जादू जारी रहेगा, अनगिनत प्राणियों को दुख से मुक्ति पाने और उन्हें ज्ञान के मार्ग का अपनाने की प्रेरणा देते हुए। Section 19 का सिखाने का संकेत। राहुल की स्वतंत्रता हमें सिखाती है कि संलग्नताओं और इच्छाओं को छोड़कर पीड़ा से मुक्ति पाने की महत्वपूर्ण बात क्या है। यह हमें याद दिलाती है कि असली मुक्ति भौतिक दुनिया के बोझों से आत्मा को मुक्त करने में है और ज्ञान और आध्यात्मिक विकास के मार्ग को अपनाने में है। कहानी हमें आत्मिक मुक्ति और शांति की खोज में आत्मा को दीर्घीकृत करने की प्रेरणा देती है, Gautam Buddha के उपदेशों का अनुसरण करके और हमें बंधनों को तोड़कर।